Good morning cadets. I am Captain Santosh Chaurasia from PMVIC Salempur. आज हमारा सेकंड टॉपिक प्रारंभ होगा। सेकंड टॉपिक का नाम है मादक द्रव्यों का सेवन, DRUG ABUSE। आज हम लोग इस टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे मोबाइल स्क्रीन पर। आपको इस टॉपिक की पीडीएफ फाइल भी अवेलेबल करा दी जाएगी, जिसकी सहायता से आप अपने शॉर्ट नोट्स बना पाएंगे। तो आइए कैडेट्स, हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। कैडेट्स, मोबाइल स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि टॉपिक का नाम है DRUG ABUSE, यानी मादक द्रव्य एवं नशीले पदार्थों का सेवन। ये आज के समय में सबसे बड़ी एक चुनौती, एक सामाजिक बुराई भी बन चुकी है, जिससे अनेक प्रकार की कानूनी अड़चनों का सामना समाज को और देश को करना पड़ता है। आज के समय में मादक पदार्थों का सेवन एक बड़ी चुनौती बन चुकी है। युवाओं का एक बड़ा वर्ग इसकी चपेट में आ गया है। कोकीन, चरस, हेरोइन, अफीम, गांजा, विस्की, रम, बियर, ब्राउन शुगर, हशीश, भांग जैसे नशीले पदार्थ का सेवन करके लोग अपना जीवन खराब कर रहे हैं। इसलिए ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। कैडेट्स, नशीले पदार्थों के अंतर्गत कौन-कौन सी पदार्थ आते हैं, इसको आप मोबाइल स्क्रीन पे देख सकते हैं। मोबाइल स्क्रीन पे देखेंगे तो आप पाएंगे कि कोकीन, जिसमें चरस, हेरोइन, अफीम, गांजा, शराब, विस्की, रम, बियर, ब्राउन शुगर, भांग इत्यादि आती है। यही नहीं, डॉक्टर द्वारा लिखी गई नींद की गोलियां, तनाव, चिंता, अवसाद कम करने वाली गोलियां, कफ सिरप जैसे कोरेक्स का सेवन इत्यादि भी नशीले पदार्थों के अंतर्गत आते हैं। तंबाकू पदार्थ जैसे बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, खैनी, जर्दा, पान मसाला, ये भी जो है नशीले पदार्थों के अंतर्गत आते हैं। और एक अंतिम वस्तु है वाष्पशील विलायक जैसे nail polish remover, petrol, paint इत्यादि भी जो है नशीले पदार्थों के सेवन में आते हैं। अगर इनका हम सेवन करते हैं तो ये नशीले पदार्थ के रूप में लिए जाते हैं। कैडेट्स, हम देख पाएंगे कि मादक पदार्थ लेने के अनेक कारण होते हैं, जिसको हमें पॉइंट में नोट करना होगा। कैडेट्स, मादक पदार्थों के सेवन के अनेक कारण हैं, जैसे कुछ युवा वर्ग आनंद पाने के लिए और अधेड़ वर्ग भी इनका सेवन करते हैं।
इनके सेवन से कुछ समय के लिए शरीर में ताकत रहती है, मनोबल, आत्मविश्वास बढ़ जाता है, लोगों का इसका उपयोग उपयोगी लगने लगता है, इसका प्रयोग उपयोगी लगने लगता है, जिसके कारण से इसका प्रयोग बहुत तेज़ी से बढ़ा है। यही नहीं, आजकल महँगी जीवन शैली में माता पिता दोनों ही पैसे कमाने के लिए नौकरियाँ करने लगे हैं। वो बच्चों का ख्याल नहीं रख पाते हैं, ज़्यादातर माता पिता सुबह घर से ही निकलते हैं और रात में घर वापस आते हैं। बच्चों को जेब खर्च के लिए अधिक से अधिक पैसा देते हैं, जिससे वो ड्रग्स जैसे नशीले पदार्थों का सेवन करने लग जाते हैं। कई बार जो बच्चे होते हैं वो अपना अकेलापन दूर करने के लिए इन नशीले नशीले पदार्थों के चपेट में आ जाते हैं। यही नहीं, एक अन्य कारण भी है, जैसे कि कुछ अपने दोस्तों में प्रभाव में आकर के बच्चे अपने सबसे पहले ड्रग्स लेना शुरू करते हैं, फिर उसका जो है एक शौक़ बना लेते हैं, है ना। जल्दी इनकी ये शौक़ जो है लत में परिवर्तन यानी आदत में परिवर्तन हो जाती, परिवर्तित हो जाती है। कई बच्चे इसको फैशन समझने लगते हैं। अमीर बच्चों में ये ज़्यादा ही समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा कुछ लोग जो है अपने दुख दर्दों को जीवन की समस्याओं से पलायन करने के लिए भी इसको एक माध्यम के रूप में स्वीकार करते हैं। कुछ लोग बोरियत, अनिद्रा, गुस्से आदि से बचने के लिए भी इसका सेवन करते हैं। ये हमारे नशीले पदार्थों के सेवन के कुछ कारण हैं जिनमें समाज के द्वारा इनका सेवन किया जाता है। मदार्थ, मादक पदार्थों के सेवन के क्या प्रभाव निकलेंगे, कैडेट्स ध्यान देंगे। बहुत गंभीर परिणाम निकल करके सामने आते हैं। नशीले पदार्थों की लत लग जाने के बाद कुछ भी अच्छा नहीं लगता, बार बार नशीला पदार्थ लेने की तलब यानी कि जिज्ञासा लगती है। व्यक्ति अपने भविष्य के बारे में कुछ नहीं सोच पाता। जब वो पदार्थ नहीं लेता है तो उसे बड़ी बेचैनी लगती है, बदन दर्द होता है, चिड़चिड़ापन महसूस होता है, भूख नहीं लगती है, गुस्सा आता है, हाथ पैरों में दर्द और भारीपन लगने लगता है। तो ये कुछ चीज़ें उसको शरीर में लक्षण दिखाई देने लगते हैं। उसके अलावा इन नशीले पदार्थों का मस्तिष्क, यकृत, हृदय, गुर्दों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। व्यक्ति अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों से विमुख हो जाता है, वो अपने रुचकर कार्यों से भी विमुख हो जाता है। नशे के प्रभाव में व्यक्ति दूसरे लोगों को साथ बुरा व्यवहार करता है, महिला महिलाओं से छेड़खानी, बलात्कार, हिंसा, आत्महत्या, मोटर वाहन दुर्घटनाएँ भी इसके कारण हो जाती हैं। हत्या और बाल शोषण, असुरक्षित यौन संबंध जैसे अनेक अपराध नशीले पदार्थों के सेवन के कारण से बढ़ जाते हैं। मादक पदार्थों के सेवन के लिए व्यक्ति अपने सारे पैसे खर्च कर देता है, दूसरे लोगों के पैसे चोरी करने लग जाता है। कई बार वो अपनी ज़मीन, मकान, कार, घर का सामान, गहने और दूसरी संपदा भी नशा के लिए बेच देता है। व्यक्ति की आर्थिक स्थिति इससे बद से बदतर हो जाती है। तो कैडेट ध्यान देंगे कि इससे कितनी बुरी सामाजिक और सामाजिक परेशानियाँ पैदा होती हैं, ये आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इससे कैसे बचें, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि नशीले पदार्थों के सेवन से कैसे बचा जाए। इनके लिए निम्नलिखित उपाय अपनाए जा सकते हैं। आप ध्यान देंगे मोबाइल स्क्रीन पे। पहला तो ये किया जा सकता है कि अपने मन में नशे की लत को छोड़ने की ठान लीजिए। मन में प्रबल इच्छा इसके लिए होना ज़रूरी है। तो प्रबल इच्छा का होना सबसे पहला पॉइंट है। दूसरी सेकंड है, इसको जो भी नशा करता है उसको नशा मुक्ति केंद्र या जिसको पुनर्वास केंद्र रिहैबिलिटी हैबिलिटेशन सेंटर पे भी भर्ती कराया जाना चाहिए। ये एक अच्छा विकल्प हो सकता है। वहाँ पर और भी लोग आते हैं और सबका इलाज एक साथ डॉक्टरों की देख रेख में किया जाता है। समूह चिकित्सा में मरीज का इलाज एक अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है। थर्ड है, मनोवैज्ञानिक पद्धति से रोगी का इलाज किया जाता है। इसमें उसको बताया जाता है कि किस प्रकार से आप इसकी आदत के कारण से आप बेचैन रहते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है ध्यान और योग के द्वारा भी मादक पदार्थों का लत छोड़ा जा सकता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं और उसके अलावा जो है हर समय अपने आ, कुछ ऑप्शन को और भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे हर समय अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और हितैषियों के साथ रहें। जब आप उनके सामने हर समय रहेंगे तो आप नशा करने का मौका नहीं मिलेगा। एक अन्य विकल्प का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, जो मनोवैज्ञानिक ही कह सकते हैं। नशे से ग्रस्त रोगियों को रोज़ डायरी लिखनी चाहिए। ऐसा करने से बहुत लाभ होता है। जीवन की हर एक बात लिखनी चाहिए। नशा करने के बाद दुष्परिणामों को लिखने से व्यक्ति को आभास होता है कि किस तरह उसकी ज़िंदगी नशे से खराब हो रही है। तो ये आप ट्रिक्स और उपाय अपना करके नशे से मुक्ति पाई जा सकती है। कैडेट्स निष्कर्षात्मक रूप में कह सकते हैं कि नशीले पदार्थों का सेवन कुछ मिनटों के लिए आनंद देता है, पर इसके दूरगामी परिणाम दुष्परिणाम होते हैं। यह व्यक्ति को धीरे धीरे निगल जाता है और उसके जीवन को हर तरह से बर्बाद कर देता है। ऐसे लोग आए दिन लोगों से ऑफिस या कार्यस्थल पर साथी कर्मचारियों के साथ मारपीट, दुर्व्यवहार शुरू कर देते हैं। काम करते हुए दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं, सस्पेंड होना, बार बार नौकरी बदलना, नौकरी छोड़ना, चिड़चिड़ा और गुस्सैल स्वभाव दिखने से व्यक्ति को सब, व्यक्ति का सब कुछ खत्म हो जाता है। अतः हमें नशीले पदार्थों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए।
इस समस्या जो लोग इस समस्या से ग्रस्त हैं, उनको दृढ़ निश्चय करके इसे छोड़ देना चाहिए। याद रखें, नशा एक जहर है। कैडेट्स, टॉपिक हमारा यहीं पे समाप्त होता है। नेक्स्ट टॉपिक में हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।